नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और Drishti CUET की इस नई वीडियो में स्वागत है। टारगेट CUET 2024 के सामान्य हिंदी के इस खंड में आपका हम स्वागत करते हैं और हमारी ये कोशिश है हिंदी के कुछ नए सवालों के माध्यम से आपकी तैयारी को और समृद्ध बनाया जा सके। इन प्रश्नों के साथ आज के इस सफर के माध्यम से हम कोशिश करेंगे आगामी होने वाली परीक्षा में आप अभ्यास से विश्वास की सीढ़ी को प्राप्त करें और विश्वास से सफलता के परचम को लहराएं। तो शुरू करते हैं आज के सामान्य हिंदी के इस संदर्भ को। तो चलिए हम प्रश्नों की शुरुआत अपने पहले प्रश्न के साथ करते हैं। पहला प्रश्न पटल पर आपके सामने है कि समास के कुल कितने भेद होते हैं। अब आपको समास के इन भेदों में से उसके प्रकार से ही डायरेक्ट सवाल पूछा गया है। बताना है आपको कि तीन, चार, पांच या छह, तो समास के कितने भेद हैं। आपका जवाब मेरे व्याख्या से पहले आए तो बेहतर होगा। व्याख्या इसकी ये है कि समास के कितने भेद होते हैं, तो दो या दो से अधिक। पहले हम समझ लें कि समास कहते किसको है। तो दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने एक सार्थक शब्द को समास कहा जाता है। और समास के कितने भेद होते हैं, तो आपके सामने जो ऑप्शन थे उसमें डी ऑप्शन आपका सही हो गया। इसके बेसिकली छह भेद होते हैं। कौन कौन से भेद होते हैं, तो देखिए जो पहला समास है उसको कहते हैं अव्ययी भाव समास। आपको बता दें कि अव्ययी भाव समास में इसमें पहला पद जो होता है वो अव्यय होता है और वही प्रधान होता है। इसको जैसे आपने सुना होगा प्रतिदिन, तो प्रति क्या होगा, पहला पद अव्यय है और वही प्रधान है। इसी प्रकार दूसरा समास होता है तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास में क्या होता है कि पहला पद जो होगा वो गौण होगा और इसमें दूसरा पद जो होता है वो प्रधान होता है। जैसे आपने सुना होगा एक शब्द गगनचुंबी, इसमें क्या है, पहला पद गौण है लेकिन दूसरा पद प्रधान है। इस प्रकार एक समास होता है द्विगु समास। द्विगु समास क्या होता है, इसमें पहला शब्द जो होगा, पहला पद जो होगा वो संख्यावाचक होता है, वो किसी न किसी संख्या को डिनोट करता है। जैसे उदाहरण के तौर पर आप देख सकते हैं चौराहा शब्द, चौराहा में पहला पद क्या है, चौ, अर्थात चार रास्तों को जो मिलाने वाला, तो पहला पद संख्यावाचक हो गया, ये तो द्विगु समास कहेंगे। इसी प्रकार अगला होता है द्वंद्व समास। द्वंद्व समास में क्या होता है, दोनों पद प्रधान होंगे और बीच में उसके एक शब्द और या अथवा इस प्रकार के शब्द का लोप होता है, तो एक अगला समास हो गया। अगला होता है कर्मधारय समास। कर्मधारय समास में क्या होता है कि पहला पद जो होगा वो गुणवाचक होगा, अर्थात वो किसी न किसी टाइप की विशेषता टाइप बताएगा। तो गुणवाचक का मतलब जैसे महात्मा, पीताम्बर, ये क्या हुआ, ये कर्मधारय समास हो गए। अगला होता है आपका जो है कर्मधारय समास के बाद हम देख सकते हैं कि द्विगु द्वंद्व कर्मधारय के बाद बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास में क्या होता है, बहुव्रीहि समास में आपके न तो पहला पद प्रधान होगा, न दूसरा पद प्रधान होगा, इसमें एक तीसरा पद प्रधान होता है। और इसमें जैसे आपने सुना है शब्द दशानन, अर्थात दश हैं जिसके आनंद, जिसके शब्द से लगकर इसका एक तीसरा अर्थ ही निकलता है, अर्थात कौन हो जाएगा? दशानन, अर्थात रावण की बात हो रही। उसी प्रकार चतुर्भुज, चार हैं जिसकी भुजाएं, अर्थात कौन? तो विष्णु भगवान की बात हो रही है। तो इस प्रकार अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास, कर्मधारय समास और बहुव्रीहि समास, इस प्रकार के ये आपके छह भेद हैं और छह भेदों को ही यहाँ पर पूछा गया है कितने भेद हैं, तो छह भेद आप याद रखें। अगला प्रश्न है कि चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जलथल में, इस पद्य में कौन सा अलंकार है? अब आपको इसमें अलंकार की पहचान करनी है। आपके सामने ऑप्शन है यमक अलंकार है, श्लेष अलंकार है, अनुप्रास है या वक्रोक्ति अलंकार है। तो आइए देखते हैं इसमें कौन सा अलंकार है। तो देखिए यहाँ पर इसका उत्तर सी सही है और सी उत्तर आपका क्या है? सी है अनुप्रास अलंकार। अनुप्रास क्या होता है? अनु का मतलब ही होता है बार बार जिस पद की आवृत्ति हो, प्रास का मतलब आवृत्ति। तो देखिए जहां पर वर्णों की आवृत्ति बार बार हो वहां पर अनुप्रास अनुप्रास अलंकार होता है। जैसे एक उदाहरण और यहाँ पर आपको दिया गया है कि मुदित महीपति मंदिर आए, सेवक सचिव सुमंत बुलाए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं एक वर्ण, एक जो वर्ण है, अक्षर है, उसकी अगर बार बार आवृत्ति हो रही है तो ऐसी दशा में यहाँ पर अनुप्रास अनुप्रास अलंकार होता है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से विनायक शब्द, विनायक शब्द एक दिया गया है, इसका पर्यायवाची है। तो पर्यायवाची शब्द किसका है? चंद्रमा का है, सूर्य का है, पवन का है या गणपति का है? आपको इन ऑप्शन में से सही उत्तर का चयन करना है। आइए देखते हैं व्याख्या किसका पर्यायवाची है। तो देखिए विनायक जो है वो आप सभी जानते हैं कि गणपति अर्थात गणेश भगवान का पर्यायवाची है। इनके अन्य पर्यायवाची भी होते हैं, जैसे गणपति होता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं एक दंत कहते हैं, एक दंत दयावंत चार भुजाधारी, एक दंत भी कहते हैं, गजानन कहते हैं, गजाननम भूत गणादि सेवितम, अक्सर आपने शुभ कार्यों में ये मंत्र सुना होगा। तो गणाधि भी होता है, लंबोदर होता है, गजबदन होता है, गिरिजानंदन होता है, मोदक प्रिय, मोदक प्रिय अर्थात उनको मोदक क्या था? प्रिय था, उनका बहुत पसंदीदा है मोदक, लड्डू भी आप देखते हैं उनको अक्सर चढ़ाया जाता है। मूषक वाहन, उनका वाहन क्या था? मूषक था, अर्थात चूहा था। तो ये इनके पर्यायवाची हैं। तो यहाँ पर सही विकल्प जो है वो डी है, अर्थात गणपति विनायक किसका पर्यायवाची है? तो गणेश भगवान का है, गणपति यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है निम्न में से चौराहा में कौन सा समास है? शुरू में ही मैंने आपको बताया जहां पर पहला पद संख्यावाचक हो वहां पर कौन सा समास होगा। ऑप्शन में से ही आप देखते ही लगा देंगे, सही इसका विकल्प हो जाएगा आपका द्विगु समास होगा, बहुव्रीहि, अव्ययी भाव और तत्पुरुष, ये तीन अन्य समास भी बताए गए हैं। बहुव्रीहि जैसा कि मैंने बताया था कि इसमें तीसरा पद प्रदान होता है, जिसका उदाहरण दशानन था।
इसी प्रकार आपको अव्ययी भाव समास बताया गया था, जिसमें यह कहा गया था कि पहला पद इसमें प्रधान होता है और एक अव्यय के तौर पर उसका इस्तेमाल होता है। और तत्पुरुष के बारे में आपको बताया गया बताया गया था कि तत्पुरुष में क्या होता है, पहला पद गौण होता है और दूसरा दूसरा पद आपका प्रधान होता है। तो प्रधान दूसरा पद होगा, जैसा इसका उदाहरण गगनचुंबी बताया गया था। तो यहाँ पर विकल्प द्विगु समास सही हो जाएगा। इसकी व्याख्या देख लीजिए कि जिस समास का प्रथम पद संख्यावाचक हो और अंतिम पद संज्ञा हो, उसे द्विगु समास कहते हैं। तो संख्यावाचक इसमें पहला पद था, इसके अन्य उदाहरण के तौर पर आप देखें तो त्रियोगी जिसमें तीन युगों का समाहार हो, सप्तर्षि जहां पर सात ऋषियों का समूह हो, ये इसके अन्य उदाहरण है। तो यहाँ पर आपका द्विगु समास सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में क्रिया शब्द की पहचान कीजिए। अब इसमें से क्रिया आपको पहचानना है कि क्रिया शब्द कौन सा है। तनु का भोपाल जाना तय है, इसमें क्या क्रिया शब्द है? तनु है, जाना है, भोपाल है या तय है? तो विकल्प के लिहाज से आपका कमेंट मेरे व्याख्या सेक्शन में जाने से पहले आ जाए तो बेहतर है। देखिए इसका विकल्प बी सही उत्तर है, अर्थात यहाँ पर जाना आपका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पर यह क्रिया शब्द है। क्रिया का मतलब ही क्या होता है? जिस शब्द में किसी काम का करना अथवा होना पाया जाता है उसको क्रिया कहा जाता है। तो जाना काम का करना या होना पाया जा रहा है तो जाना यहाँ पर क्रिया हो जाएगा, विकल्प भी आपका सही हो जाएगा। अगला है, किस वाक्य में संयुक्त क्रिया का प्रयोग किया गया है? यहाँ आपको बताना है कि रश्मि को दौड़ना पसंद है, इसमें संयुक्त क्रिया है। मोहन का टूर्नामेंट में खेलना निश्चित है, इसमें संयुक्त क्रिया है। राम विद्यालय पहुंच गया या कृपया आप बताएं, इसमें से सही विकल्प का चयन आपको करना है। सही विकल्प क्या है, आइए इसको देखते हैं। तो दरअसल यहाँ पर यहाँ पहुंच गया संयुक्त क्रिया है। यहाँ पहुंच गया का मतलब ही कि हुआ, यहाँ पर संयुक्त क्रिया क्या होता है? देखिए, जब दो या दो से अधिक धातुओं के मेल से संयुक्त क्रिया का निर्माण होता है। यहाँ पर दो धातुओं का मेल हुआ है, इसमें पहली क्रिया क्या है? मुख्य होती है। पहली क्रिया जो होगी वो मेन होगी, मुख्य होगी, और जो दूसरी होगी उसके अर्थ में विशेषता उत्पन्न करती है, अर्थात उसका विशेष अर्थ बनाती है। जैसे खा जाना, गिर पड़ना, तो इसमें देखिए एक खाना भी एक क्रिया है, जाना भी एक क्रिया है। तो खा जाना ये दोनों मिलाकर इसको विशेष बन रहा है, एक अर्थ प्रदान कर रहा है। तो पहली जो क्रिया है इसमें खाना, ये मुख्य होगी, अर्थात खाने का ही काम यहाँ किया जा रहा है, और जाना इसमें जुड़ जा रहा है, ये इसको विशेष बता ले बता बना रहा है इस क्रिया को। तो यहाँ पर ये उदाहरण है आपका। तो यहाँ पर सी विकल्प आपका सही, और सी विकल्प क्या था कि राम विद्यालय पहुंच गया, तो पहुंच गया यहाँ पर संयुक्त क्रिया का उदाहरण प्रस्तुत। अगला है, दिए गए वाक्य में से कारक की पहचान कीजिए। लोगों ने शोर गुल करके डाकुओं को भगाया, इसमें कारक क्या है? डाकुओं है, करके है, भगाया है या को है? देखिए व्याख्या पे देखते हैं क्या इसका सही विकल्प है। तो सही विकल्प है आपका सी। सी क्या है? भगाया। भगाया यहाँ पर सही कैसे हो जाता है उसको देख लेते हैं। प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है? प्रश्न पूछ रहा है कि दिए गए वाक्य में से कारक की पहचान करना।
अब इसके लिए आपको जानना जरूरी है कि कारक होता क्या। अब देखिए इसकी व्याख्या पक्ष को देखते हैं। कारक क्या होता है सबसे पहले ये देख लेते हैं। देखिए कारक कहते हैं संज्ञा या सर्वनाम शब्द की वह अवस्था, संज्ञा या सर्वनाम शब्द की वह अवस्था जिसके द्वारा वाक्य में उसका क्रिया के साथ संबंध प्रकट होता है। अब देखिए कारक कई प्रकार के होते हैं, उसके लिए अलग अलग चिन्ह का प्रयोग होता है। जैसे कर्ता ने आपने सुना होगा, उसके लिए चिन्ह का प्रयोग होता है। कर्म को, करण से, संप्रदान के लिए, आपादान से, संबंध का की के, अधिकरण में पै पर। तो ये विभिन्न प्रकार के जो कारक हैं उसके लिए अलग अलग चिन्ह भी बताए गए हैं। तो यहाँ पर को शब्द का इस्तेमाल किया गया है और को क्या है, कर्म कारक का उदाहरण है। तो यहाँ पर यह बताया गया है कि संज्ञा या सर्वनाम शब्द की वह अवस्था जिसके द्वारा वाक्य में उसका क्रिया के साथ संबंध प्रकट होता है उसे कारक कहते हैं। कारक वो शब्द है जो किसी क्रिया या क्रियापद के साथ जुड़कर उसके कार्य का निर्देशन करता है। अब कारक के कितने भेद हैं? तो कारक के आठ भेद होते हैं, ये आप ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर सही विकल्प था भगाया, इस लिहाज से ये आप कारक इसमें से पहचान लीजिए कि भगाया यहाँ पर सही इसका उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि श्यामा ने कहा कि मैं मिठाई लूंगी, इस वाक्य में सर्वनाम क्या है? तो सर्वनाम का चयन करना है। सर्वनाम क्या है? श्यामा है, कहा की है, मैं है या मिठाई है? तो इसका सही विकल्प क्या है आप देखते हैं उत्तर इसका। इसका सही विकल्प है मैं सर्वनाम। सर्वनाम क्या होता है? तो जिस शब्द का इस्तेमाल संज्ञा की जगह पर किया जाता है वो सर्वनाम होता है। संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द ही सर्वनाम है। जैसे मैं, तुम, वह, ये सब क्या होता है? सर्वनाम होता है। हम, तुम, वह, वे, आप, ये सभी सर्वनाम के उदाहरण हैं। तो इसका सी विकल्प सही हो जाएगा। सी विकल्प क्या था एक बार देख ले। सी विकल्प था मैं, तो मैं इसका सही उत्तर हो। अगला प्रश्न है किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? क्रोध में, गैर हाजिर में, रक्षा में या भावना में? तो आपको इनमें से सही विकल्प का चयन करना है। सही विकल्प इसमें क्या है? तो आपका सही विकल्प बी है। बी क्या है? तो बी है गैर हाजिर में। गैर हाजिर, गैर और हाजिर दो शब्द मिले हैं, इसमें उपसर्ग का प्रयोग गैर के रूप में किया गया है। व्याख्या देख लें, गैर हाजिर में गैर उपसर्ग का प्रयोग किया गया है, तो विकल्प बी बिल्कुल सही है। गैर उपसर्ग से अन्य भी शब्द बन सकते हैं, जैसे क्या क्या शब्द हैं? तो गैर कानूनी हो जाता है, गैर सरकारी हो जाता है, गैर मुमकिन हो जाता है, गैर मुल्क हो जाता है, गैर वाजिब, गैर मिजाज, ये सब अन्य इस उपसर्ग की सहायता से बनने वाले शब्द हैं। अगला प्रश्न है कि अशुद्ध तत्सम तद्भव युग्म की पहचान कीजिए। अर्थात यहाँ पर नीचे आपको तत्सम और तद्भव का युग्म दिया गया है। तत्सम तद्भव का युग्म का मतलब पहला शब्द तत्सम और दूसरा शब्द तद्भव दिया गया है। इसमें से जो अशुद्ध लगता है आपको उसकी पहचान करना है।
सूढ़, सुंड, सूर्य, सूरज, मत्सर, मच्छर, मंत्रकारी और मदारी, इसमें से अशुद्ध क्या है, कौन सा विकल्प है, तो देखते हैं। दरअसल इसमें अशुद्ध जब आप देखेंगे तो ए विकल्प होगा, कैसे होगा उसको देख लें। देखिए सूढ़ और सुंड, यहाँ पर प्रथम पद इस केस में आप देखेंगे तो पहला तत्सम है, दूसरा तद्भव है। यहाँ भी पहला तत्सम है, दूसरा तद्भव है, यहाँ भी पहला तत्सम और दूसरा तद्भव है, लेकिन यहाँ पर उल्टा है, यहाँ पर पहला तद्भव है और दूसरा तत्सम है। तत्सम क्या होता है? तो जो संस्कृत से हूबहू लिए गए शब्द हैं, शुद्ध हैं, वो तत्सम है, और जो आम प्रचलन की भाषा में प्रयुक्त हो रहे हैं वो क्या है, वो तद्भव है। तो देखिए यहाँ पर ठीक उल्टा होने के कारण आपका ए विकल्प होगा, यही आपका अशुद्ध है क्योंकि इसमें तद्भव और तत्सम का क्रम उल्टा हो गया है। व्याख्या अगर देखें तो ठीक वही बात इसमें लिखी गई है कि तद्भव तत्सम तद्भव की दृष्टि से शुंड तत्सम शब्द है जबकि सूढ़ तद्भव है। संस्कृत भाषा से हिंदी में जो शब्द आए हैं ज्यों के त्यों जो प्रयुक्त होते हैं उसको तत्सम कहा जाता है, और जो संस्कृत से उत्पन्न या विकसित हुए हैं वो तद्भव कहलाते हैं, अर्थात जो जिनमें थोड़े से विकार भी हों लेकिन आम बोलचाल के प्रचलन की भाषा में वो फिलहाल प्रयुक्त होते हैं वो तद्भव कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से शुद्ध विलोम शब्द की पहचान कीजिए। इसमें से कौन सा शुद्ध है उसकी पहचान आपको करना है। अर्वाचीन नवीन, अपेक्षा अपेक्षित, गरीब रंक, अतिवृष्टि अनावृष्टि। अब इसमें से कौन सा शुद्ध है, सही है, उसकी पहचान करना है। तो आइए देखते हैं इसकी व्याख्या। इसमें आप देखें, इसमें डी विकल्प सही है और डी विकल्प क्या है, तो अतिवृष्टि अनावृष्टि सही है, बाकी आपके सारे विकल्प गलत हैं। क्या उनके सही संभावित उत्तर हैं, यहाँ पर देखते हैं। तो अर्वाचीन का प्राचीन होता है, अपेक्षा का उपेक्षा होता है, गरीब का अमीर होता है, बाकी आपका विकल्प डी बिल्कुल सही था। जहां जाना कठिन हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है, अर्थात जिस जगह पर जाना कठिन हो उसके लिए एक शब्द में उसको क्या कहा जाता है, क्या उसको दुर्लभ कहा जाता है, क्या दुर्गम कहा जाता है, क्या सुगम कहा जाता है या दुर्दम कहा जाता है। तो आइए देखते हैं व्याख्या। इसका सही विकल्प है बी, और बी क्या है, दुर्गम, अर्थात जहां कठिन हो उसको दुर्गम कहा जाता है, दुर्लभ नहीं कहा जाता है। दुर्लभ जिसको पाना कठिन हो, सुगम जहां पर जो चीज पर आसानी से जिसको पाया जा सके, और दुर्दम, दुर्दम क्या होता है, जिसका दमन करना कठिन हो उसको दुर्दम कहा जाता है। तो आप देख लें व्याख्या में, यहाँ पर जहां जाना कठिन हो उसके लिए दुर्गम शब्द उपयुक्त शब्द है, अतः विकल्प बी सही है। जो बहुत कठिनाई से मिलता है दुर्लभ है, जहां जाने में कठिनाई हो, कठिनाई ना हो उसको सुगम कहा जाता है, जिसका दमन करना कठिन हो उसको दुर्दम कहा जाता है। तो इस लिहाज से आपका सही विकल्प बी हो जाएगा, दुर्गम। अगला है पाव बारह होना। पाव बारह होना मुहावरे का अर्थ क्या है? ऑप्शन है आपके सामने, अधिक लाभ होना, नुकसान उठाना, स्वावलंबी होना या अत्यंत तुच्छ होना। अब आपको इसमें से सही विकल्प का चयन करना है, तो क्या सही उत्तर है देखते हैं। इसका सही उत्तर है ए। ए क्या है? अधिक लाभ होना। पाव बारह होना मतलब अधिक लाभ होना।
देखते हैं कैसे। पाव बारह होने का अर्थ है बहुत अधिक लाभ होना, अतः विकल्प ए आपका बिल्कुल सही है। जबकि अन्य जो मुहावरे हैं उसमें पैसा डूबना का मतलब नुकसान उठाना, पैरों की धूल होना मतलब अत्यंत तुच्छ होना, नहीं कहते हैं कि तुम मेरे पैरों के धूल के बराबर हो, मतलब बहुत तुच्छ व्यक्ति समझना किसी को। पैरों पर खड़ा होना, स्वावलंबी होना, कहते हैं कब तुम अपने पैरों पर खड़े होगे, तो स्वावलंबी होने का मतलब होता है अर्थात अपना खर्च खुद निर्वहन आप करें, हर चीज में स्वयं पे डिपेंड, सेल्फ डिपेंड हो। निम्न में से एक वचन है, इसमें से बहुवचन एक वचन में से एक वचन का चयन करना है, जो बहुवचन है उसको गलत मानते हुए उसका चयन नहीं करेंगे। लड़के, कौवे, कपड़े, सड़क, तो आप तो इसको देखते ही इसका सही उत्तर बता देंगे। तो जाहिर सी बात है कि सड़क जो है वो एक वचन है, बाकी सभी इसमें बहुवचन थे। सड़क एक वचन है जबकि अन्य शब्द बहुवचन है, इसलिए विकल्प डी सही है। जिन शब्दों से संज्ञा अथवा सर्वनाम के केवल एक वस्तु का बोध होता है उसे एक वचन कहते हैं। जैसे लड़का, गाय, घोड़ा, पुस्तक इत्यादि क्या है, एक वचन है। इसी में जब बहुवचन होगा तो घोड़े हो जाएगा, पुस्तकें हो जाएगा। तो ये एक वचन और बहुवचन का अंतर था। अगला है शुद्ध विलोम शब्द का चयन करना है। इसमें जो सही है वो उसको आप चयनित करेंगे, जो गलत है उसको छोड़ देंगे। मोटा, फूल, भ्रांत, निभ्रांत, यथार्थ, अथार्थ, प्रेम, घृणा, बंधन, मोक्ष। अब इसमें से विकल्प की सहायता से आपको चयनित करना है कि केवल ए और सी सही है, बी, डी, ई सही है, ए, बी, सी सही है या डी और ई सही है। जल्दी कमेंट करके बताइए कौन से सही है। बहरहाल हम उत्तर की तरफ चलते हैं और देखते हैं कौन से सही है। इसका सही विकल्प आपका बी सही है, अर्थात दूसरा सही सही है। दूसरे में क्या है तो बी, डी और ई सही है, अर्थात भ्रांत का निभ्रांत सही है, प्रेम का घृणा सही है और बंधन का मोक्ष सही है, यथार्थ का अथार्थ गलत है और मोटा का स्थूल गलत है। तो इस लिहाज से आपका विकल्प भी सही हो जाएगा। मोटा का पतला होता है, स्थूल का सूक्ष्म होता है और यथार्थ का काल्पनिक होता है। इस लिहाज से आपका भी विकल्प सही है। निम्न पंक्तियों में से कौन सा रस है, आपको रस बताना है। रस होता है, रस, हर रस का अपना स्थायी भाव होता है। इन पंक्तियों को देखिए। वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, सामने पहाड़ हो, सिंह की दहाड़ हो, तुम कभी रुको नहीं, तुम कभी झुको नहीं। इसमें कौन सा रस है आपको बताना है। उम्मीद है आप अभी तक गेस कर चुके होंगे, लेकिन फिर भी हम देखते हैं। वीर रस है, भयानक रस है, अद्भुत रस है या भक्ति रस है। सही विकल्प की तरफ चलते हैं व्याख्या को देखने के साथ। सही विकल्प इसका ए है। ए क्या था तो वीर रस था, इसका सही उत्तर वीर रस है। उपयुक्त पंक्तियों में वीर रस की प्रधानता है और इसका स्थायी भाव क्या होता है वीर रस का, तो उत्साह इसका स्थायी भाव होता है। जब युद्ध या कठिन कार्य को करने के लिए मन में जो उत्साह की भावना उत्पन्न होती है, ऐसी पंक्तियों को आप पढ़ें जिससे आपके अंदर ऊर्जा का संचार हो, उत्साह स्थायी भाव उत्पन्न हो जाए, तो उसको वीर रस कहते हैं।
जैसे आपने हाल ही में एक संगीत बहुत पॉपुलर हुआ था, आरंभ हो प्रचंड बोल मस्तकों के झुंड चल, ये क्या था? इससे वीर रस का भाव, स्थायी भाव, उत्साह उत्पन्न हो रहा है, तो उसमें भी वीर रस था। इसके चार भेद होते हैं, युद्धवीर, दानवीर, धर्मवीर और दयावीर। तो याद रखिएगा वीर रस का यहाँ पर प्रयोग हुआ है। निम्नलिखित पंक्तियों में से कौन सा अलंकार है आपको पहचानना है। मोम सा तन घुल चुका, अब दीप सा मन जल चुका। इसमें अलंकार आपको पहचानना है, कौन सा अलंकार है, रूपक है, उपमा है, श्लेष है या यमक है। तो आइए देखते हैं कि कौन सा अलंकार है। तो दरअसल यहाँ पर बी इसका सही उत्तर है और बी क्या है, बी आप देख रहे हैं जैसा कि उपमा अलंकार है। उपमा में क्या होता है, किसी चीज की उपमा दी जाती है। जैसे मोम सा तन घुल गया, किसी का तन जो है उसकी तुलना मोम से की जा रही है। साथ ही दीप सा मन जल चुका, अर्थात दीपक के समान उसका मन जल रहा है। तो यहाँ पर उपमा दी जा रही है, किसी अन्य वस्तु से तुलना की जा रही है। देखिए समान धर्म, स्वभाव, शोभा, गुण आदि के आधार पर जहां एक वस्तु की तुलना दूसरी वस्तु से की जाती है वहां पर क्या होता है, उपमा अलंकार होता है। और यहाँ पर ऐसा ही दिखाया गया है, जैसे पीपर पात सरिस मन डोला, अर्थात पीपल के पत्ते के समान मन डोल गया। तो यहाँ भी पीपल के पत्ते से मन के डोलने की तुलना हो रही है। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से मिलान करना है। क्या है? तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज, ये चार कैटेगरी बनाई गई है। यहाँ पर चार शब्द दिए गए हैं, फूल, खिचड़ी, आम्र और जहाज। इनमें से बताना है कौन सा शब्द तत्सम है, कौन सा तद्भव है, कौन सा विदेशज है और कौन सा देशज है। विदेशज शब्द शब्द वो होते हैं जो कि दूसरी भाषाओं से भारतीय भाषाओं में अर्थात हिंदी में ग्रहण किया गया। जैसे तमाम ऐसे शब्द हैं जैसे गमला है, आलपीन है, अलमारी है, परात है, ये सब शब्द पुर्तगाली के हैं जो कि भारतीय हिंदी भाषा में जो कि ग्रहण कर लिए गए हैं, आम बोलचाल की भाषा में आज हम प्रयोग भी करते हैं। वैसे ही बोतल है, लालटेन है, डॉक्टर है, ये सब अंग्रेजी के शब्द हैं, हमने ग्रहण कर लिए हैं। तो ये फिलहाल विदेशज शब्द हैं जिनको कि हमने अपनी भाषा में अपना लिया है। उसी प्रकार कुछ देशज है जो यहाँ के ही मूल रूप से शब्द है। तद्भव और तत्सम, तत्सम जैसा कि मैंने बताया कि जो संस्कृत से, संस्कृत के शब्द हैं जिनको एज इट इज हमने शुद्ध रूप में आज भी हम प्रयोग करते हैं, और तद्भव जो उससे बने हैं जिनका ओरिजिन संस्कृत है लेकिन आज उसकी भाषा जो है थोड़ी सी परिवर्तित हो गई है, किसी अन्य रूप में बोली जाती है। तो अब आप इसके आधार पर चयनित करेंगे कि कौन सा विकल्प सही है। तो आइए व्याख्या की तरफ चलते हैं। इसमें जैसा कि बताया गया है आपका विकल्प तीसरा सही है। तीसरा विकल्प क्या है? तो ये है ए का तीसरा, अर्थात ए का तीसरा क्या है? आम्र क्या है? तत्सम शब्द है, तो बिल्कुल सही बात है। बी का पहला, अर्थात तद्भव की बात करेंगे तो फूल क्या है? तद्भव है। इसका सही तत्सम क्या होता है? तो पुष्प होता है। इसके अलावा आप देख लें, कह रहा है सी का दूसरा, देशज मतलब खिचड़ी, खिचड़ी यहाँ का देशज शब्द शब्द है, मूल शब्द है, भारतीय शब्द है। इसके अलावा डी का चौथा विदेशज जहाज, तो विदेशज जो है वो जहाज हो जाएगा क्योंकि ये बाहर का शब्द है। तो ये आपकी सही, यहाँ पर सही मेल है, अतः तीसरा आपका विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध वाक्य कौन सा है? अब आपको बताना है। वे अनेक विषय के ज्ञाता थे, इस समय चार बजे हैं, सब लोग अपनी राय दें, आंसू से मेरा रुमाल भीग गया। अब इसमें आपको चयनित करना है कि व्याकरणिक दृष्टिकोण से कौन सा शुद्ध वाक्य है। इसमें से एक ही वाक्य शुद्ध है, बाकी में कुछ न कुछ दिक्कतें हैं। देखते हैं क्या विकल्प सही है। तो इसका विकल्प बी सही है। बी विकल्प क्या है? इस समय चार बजे हैं। अब देखिए, वे अनेक विषय के ज्ञाता थे, इसमें वे अनेक विषयों के ज्ञाता थे, यहाँ पर क्योंकि अनेक है तो उसके साथ विषयों होगा। सब लोग अपनी राय दें, इसमें क्या गलती है जल्दी कमेंट करके बताएं। आंसू से मेरा रुमाल भीग गया, देखिए आंसू नहीं, एक आंसू से रुमाल नहीं भीगेगा, आंसुओं या अश्रुओं का प्रयोग होना चाहिए। सब लोग अपनी राय दें, देखो सब लोग अपनी अपनी राय दें, या तो ये प्रयुक्त होना चाहिए या तो सभी लोग अपनी राय दें, ये भी आप यहाँ पर प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस लिहाज से आप देखें तो बी विकल्प सही था, इस समय चार बजे हैं, व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध है। इसमें अनेक विषय के स्थान पर अनेक विषयों का प्रयोग होना चाहिए, इसमें अपनी के स्थान पर अपनी अपनी होना चाहिए और आंसुओं होना चाहिए, तो बाकी में यह अशुद्धियां थी। अगला है कि निम्नलिखित विशेषणों में से संज्ञा की पहचान कीजिए। इसमें क्या संज्ञा है आपको पहचानना है, संज्ञा आपको फिल्टर करना है। आसमानी, नियमित, पाश्चात्य और अनुशासन। संज्ञा क्या होता है सबसे पहले तो आप ये कमेंट करके बताएं, बिना उसकी परिभाषा को जाने आप पहचान नहीं पाएंगे, फिल्टर नहीं कर पाएंगे। इसमें से आपको संज्ञा की पहचान करना है। आपका विकल्प क्या है? विकल्प है डी, इसका सही उत्तर है। क्या है डी? देख लें एक बार। तो अनुशासन, अनुशासन क्या है? संज्ञा है। अब कैसे है उसको देखिए, तो अनुशासन संज्ञा है, इसका विशेषण क्या है? अनुशासित। आसमानी, नियमित और पाश्चात्य क्या है? ये विशेषण है, इसलिए इनकी संज्ञा क्या होगी क्रमशः? आसमान, नियम और पश्चिम। ये इसका क्या होगा? पाश्चात्य का पश्चिम हो जाएगा, नियमित का नियम हो जाएगा और आसमानी का आसमान हो जाएगा। ये इनके क्रमशः इनकी संज्ञा होगी। अंत में इन सारे प्रश्नों के बाद हमें उम्मीद है आपके आज के संदर्भ से आप लाभान्वित होंगे, लेकिन अगली जिम्मेदारी आपकी है कि आप इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दें, ताकि आपकी तैयारी, आप हमसे कितने बढ़िया से बेहतर तरीके से जुड़े हैं इस बात का आभास हमें भी हो। इसकी जिम्मेदारी आपकी है। कौन से शब्द की वर्तनी शुद्ध है, आपको इसमें शुद्ध वर्तनी चयनित करना है और इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देना है। अनुभूति, अनुभूति, अनुभूति और अनुभूति, ये अलग-अलग तरीके से लिखा गया है। अब आपको बताना है कि कौन सी वर्तनी शुद्ध है। आपसे इस जवाब की सही और सटीक जवाब की अपेक्षा हमें रहेगी। आज के लिए इतना ही।